सब्सक्राइब करें ani Style channel को और बेल आइकन पर क्लिक करें आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए।
Hello friends, welcome back to my channel Ani Style. Guys, आज के वीडियो में मैंने दिखाया है कि आप विदाउट ब्लाउज के sari को किस तरीके से ड्रेपिंग कर सकती हैं। विदाउट ब्लाउज मीन्स आप कोई भी क्रॉप टॉप है, टी शर्ट है, शर्ट है, पेप्लम टॉप है, जो भी आपके पास टॉप है आप उसके ऊपर sari को पहनिए, ये भी बहुत ही अच्छा लगता है। जरूरी नहीं है कि आपके पास ब्लाउज हो और अर्जेंट में आपके पास ब्लाउज नहीं है, स्टिच हुआ हुआ नहीं है, फिटिंग का नहीं है, तो ऐसे में आप इस तरीके से sari को पहनिए। मैंने sari को दो तरीके से पहनना दिखाया है, एक तो बिल्कुल सिंपल वे से पहनना दिखाया है और साथ ही अगर आपको sari की प्लेटें बनानी भी नहीं आती है तो आप इस तरीके से sari की प्लेटें बनाकर भी किसी भी पार्टी वगैरह के लिए रेडी हो जाती है। मैंने एक मैक्सी ड्रेस बनाना बताया है sari से, तो आप इस तरीके से sari से किसी भी पार्टी के लिए मैक्सी ड्रेस बनाकर रेडी हो जाए। I hope you guys आपको ये वीडियो पसंद आएगा, साथ ही आपको ये लुक भी पसंद आएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का video. Let's go start.
Guys, इस तरीके से हम sari के अंदर टकिंग कर देंगे। जिस तरीके से हम नॉर्मल sari पहनते हैं उसी तरीके से इस sari की भी अंदर अच्छे से टकिंग करते जाएंगे। अगर आप बिगिनर्स हैं तो आप इस टाइप से भी sari को पहन सकती हैं, ये भी एक बहुत ही सिंपल तरीका है ये। एंड याद रखिए, जब भी आप sari पहने तो पहले पल्ले का जो भाग है वो निकाल लीजिए कि आपको कितना पल्ला रखना है। इस तरीके से रफ पल्ला सेट कर लीजिए। फिर sari को आगे लाते हुए sari की हम प्लेटें बनाएंगे। प्लेटें बनाने के लिए हम इस तरीके से साइज नाप लेंगे और उसी के अकॉर्डिंग प्लेटें बनाएंगे। आप चाहे तो बड़ी भी बना सकते हैं एंड छोटी प्लेटें भी बना सकते हैं। इस तरीके से हम sari की बारीक बारीक प्लेटें बना लेंगे और इन्हें अंदर अच्छे से टक कर देंगे। एंड गाइस, इन्हें अच्छे से पिन से सिक्योर कर देंगे जिससे कि हमारी sari की जो प्लेटें हैं वो निकले नहीं। अब हम sari का पल्ला सेट करेंगे। इस तरीके से मैं यहाँ पर sari की बहुत बारीक बारीक प्लेटें बना रही हूँ। इस तरीके से हम sari की बारीक बारीक प्लेटें बनाएंगे। अगर आप टीनेजर्स हैं तो आप इस तरीके से प्लेटें बनाइए, बहुत ही सुंदर लगती है।
अगर आप ऑफिस गोइंग हैं तो भी आप इस तरीके से sari पहन सकती हैं। एंड गाइस साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी कि अगर आप अनमैरिड हैं तो आप जहाँ तक हो सके मोस्टली क्रॉप टॉप है, बहुत सी चीज़ें आती हैं जिनके ऊपर आप sari को पहन सकती हैं ब्लाउज़ को छोड़ के। और अभी ब्लाउज़ में भी काफ़ी वेराइटी आ गई हैं तो आप वो भी चूज़ कर सकती हैं। पेप्लम टॉप आते हैं और अभी लॉन्ग ब्लाउज़ बहुत ही सुंदर लगते हैं, आप फुल स्लीव में भी ब्लाउज़ पहन सकती हैं। इस तरीके से सेट करते हुए इसे भी पिन से सिक्योर कर देंगे। तो गाइस आप इस तरीके से भी विदाउट ब्लाउज़ के किसी के भी ऊपर sari को अच्छे से टक कर सकते हैं, जो कि 2 मिनट्स में आपकी बनकर रेडी हो जाएगी। एंड गाइस साथ ही मैं आपको अपना सेकंड स्टाइल भी दिखा देती हूँ। उसके लिए हम हमारी sari की जो पिन है उसको निकाल लेंगे और इस तरीके से sari को अंदर अच्छे से टक कर देंगे। जिस तरीके से हम स्टार्टिंग में sari टक करते हैं वैसे ही आपको sari को भी नॉर्मली टक करना है। यह sari उन लोगों के लिए है जिनसे प्लेटें नहीं बनती हैं, बट उन्हें sari पहनना बहुत अच्छा लगता है। तो गाइस आप इस तरीके से sari की एक दो एक दो प्लेटें बना सकते हैं। इस तरीके से हम यहाँ पर साइड में टक करेंगे और आप इसे एज अ मैक्सी ड्रेस भी पहन सकते हैं। स्कूल के किसी भी प्रोग्राम में आप इसे पहन सकते हैं, कॉलेज में पहन सकते हैं। और यही इसी तरीके से साइड में प्लेटें बनाते हुए साइड में टक कर देंगे। सो गाइस ये तरीका भी बहुत ही इजी है, आप इस तरीके से भी sari को पहन सकते हैं। एंड इस तरीके से पल्ला लाते हुए पल्ले का जो कॉर्नर होता है sari का वो आपको लेना है और इस तरीके से लेते हुए जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है यहाँ पे सिर्फ आपको इस तरीके से गांठ बांध लेनी है। सो गाइस इस तरीके से आपका एक न्यू लुक भी बनकर रेडी हो गया है और आप इसे बेल्ट से सिक्योर कर लीजिए। तो इस तरीके से गाइस आप sari को पहन सकती हैं एज अ मैक्सी स्टाइल, ये भी बहुत ही सुंदर लगती हैं। आपको इनमें से कौन सा स्टाइल सबसे ज़्यादा अच्छा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना।